Hello and welcome to Perfection IAS. Perfection IAS में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम bpsc मुख्य परीक्षा 66 छियासठवीं bpsc मुख्य परीक्षा में आए जाने वाले या उसके लिए काम में लगने वाले, उसके लिए प्रयोग में होने वाले कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर टॉपिक्स का डिस्कशन कर रहे हैं। इस पीडीएफ, इस बुकलेट की पीडीएफ आपको नहीं अवेलेबल होगी। ये बुकलेट सीधा सीधा आपको अवेलेबल होगा आपके पोस्टल एड्रेस पर। आप हमारे परफेक्शन IAS की टीम पे जो कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए गए उन पर कॉन्टैक्ट करें, संपर्क करें और अपना पोस्टल एड्रेस वहाँ नोट करवाएं। आपको फ्री डिलीवरी इस पूरे बुकलेट मैगजीन की वहाँ पर अवेलेबल कराई जाएगी। परफेक्शन IAS 66 bpsc मुख्य परीक्षा के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही माध्यमों से टेस्ट सीरीज कंडक्ट करा रहे हैं। इनसे जुड़ने के लिए आप दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर्स पर संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वैक्सीन कूटनीति। इससे पहले के टॉपिक्स में हमने मेडिकल डिप्लोमेसी देख चुके हैं, यानी कि जो एक तरह से चिकित्सीय कूटनीति, और आज देखेंगे Vaccine diplomacy यानी कि वैक्सीन कूटनीति। तो इसका संदर्भ ये है कि जब भारत में पहला वेव कोविड नाइन्टीन का पहला वेव जब आया था, उसके बाद पहला वेव के ख़त्म होने के बाद बाद जिस तरह से वैक्सीन का डेवलपमेंट शुरू हुआ था, तो भारत ने जो है वो अपना उदारवादी व्यक्तित्व अपनाते हुए अन्य पड़ोसी देशों को, खास करके जो गरीब देश हैं, नेपाल, भूटान, म्यांमार, श्रीलंका, मालदीव्स, ऐसे इन देशों को नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत, यानी कि जो है वो हमारे पड़ोसी पहले जो हमारी नीति है विदेश नीति में, उस नीति के तहत अलग अलग देशों की सहायता की। उस सहायता में कुछ देशों को वैक्सीन हमने जो है वो मुफ्त में भी दी, कहीं पर कुछ बिजनेस प्राइस पर भी हमने डील किया। तो इसके संदर्भ में एक नया टर्म शुरू हुआ जिसके हम कहा जाते हैं Vaccine diplomacy यानी कि वैक्सीन कूटनीति। अब ये क्या चीज़ है? तो Vaccine diplomacy ये है कि किन्हीं दो देशों या दो देशों के लोगों के बीच में एक संबंध बढ़ाना, लेकिन उस संबंध का जो केंद्र होगा वो वैक्सीन के आदान प्रदान से होगा, यानी कि वैक्सीन को देकर, वैक्सीन के एक्सचेंज से, वैक्सीन के आदान प्रदान से, वैक्सीन के द्वारा मदद किए जाने से जो दोनों देश के बीच में किसी तरह का संबंध बनता है उसे हम कहेंगे Vaccine diplomacy. ये जो है वो एक संयुक्त विकास की ओर आगे बढ़ता है जो कि कूटनीतिक संबंध में बढ़ावा देता है। जिस तरह से ह्यूमन टू ह्यूमन, लोगों का लोगों से कांटेक्ट, भारत के प्रति जो गुडविल है, एक अच्छी छवि, भारत जो एक सॉफ्ट पावर की जो छवि रखता है, उससे वहाँ के लोगों में जिस देश को हम वैक्सीन दे रहे हैं, जिस देश को हम मेडिकल सप्लाईज दे रहे हैं, जिस देश को हम दवाएं दे रहे हैं, वेंटिलेटर, उससे पहले हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन दिया है, फार्मासिटामोल दिया है, रेमडेसिविर दे रहे हैं और भी बहुत सारी दवाइयाँ दे रहे हैं। तो इससे क्या होता है कि वहाँ के लोगों के प्रति भारत के लिए एक अच्छी छवि बनती है, एक गुडविल जेस्चर बनता है और एक सॉफ्ट पावर, जो भारत जो एक सॉफ्ट पावर की तरफ उभरता है, जिससे ये होता है कि आगे चलकर जो हमारे बायलैटरल रिलेशंस हैं, द्विपक्षीय संबंध जो हैं वो कहीं जाकर और मजबूत और सुदृढ़ होते हैं, जो आगे चलकर रणनैतिक साझेदारी में भी यानी कि स्ट्रैटेजिक रिलेशंस में भी कन्वर्ट होते हैं। तो इस तरह से कूटनीति जो है, जहां पर वैक्सीन्स का इस्तेमाल करके, मेडिकल सप्लाईज का यूज़ करके किस तरह से दो देश जो है आपस में एक अपने रिलेशन को, द्विपक्षीय संवादों को, द्विपक्षीय रिश्तों को आगे बढ़ा सकते हैं, खास करके ह्यूमन टू ह्यूमन कॉन्टैक्ट द्वारा, जिसमें न केवल वैक्सीन्स बल्कि और भी चीज़ें जैसे कि ऑक्सीजन हो गया, वेंटिलेटर्स हो गए, अलग से डिवाइसेस हो गए, सप्लाईज हो गई, इस तरह की चीज़ों का भी आदान प्रदान भारत ने बहुत हद तक किया है। पहले वेव में भी हमने पूरी दुनिया को हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन दिया, पैरासीटामोल दिया और बहुत सी अन्य दवाएं। इसके पहले भी भारत जो है वो विश्व का फार्मास्यूटिकल कैपिटल है, वहाँ पर हम अलग अलग दवाइयाँ बनाते हैं, मलेरिया की वैक्सीन हो गई और बहुत सारी चीज़ें के लिए हम मलेरिया की दवाई हो गई, एड्स का वैक्सीन हो गया, रूबेला का वैक्सीन हो गया, मिसल्स का वैक्सीन हो गया, इस तरह की वैक्सीन डेवलपमेंट में भारत का जो अग्रणी भूमिका है उसमें भी खास करके Serum Institute of India S I I Pune, जिसके जो सी ई ओ हैं अडार पूनावाला, इस तरह की चीज़ें भारत में बहुत पहले से बन रही है, बहुत बड़े पैमाने पर बन रही है। भारत जो है दुनिया भर की इसकी मदद कर रहा है और डब्ल्यू एच ओ में एक प्रमुख भूमिका भी हम निभा रहे हैं। तो वैक्सीन कूटनीति का महत्व क्या है? महत्व यह है कि पड़ोसी देशों में जो पहले किए बिजनेस है उनके जो रिश्ते जो हैं वो और ज़्यादा सुदृढ़ होंगे। चीन का सामना हम आराम से कर सकते हैं। पश्चिमी देश जो अपने आप को पूरी दुनिया में मानवता, लिबरलिज्म, सेकुलरिज्म, उदारवादी और धर्मनिरपेक्षता, मानवता, मानववाद, एक प्लुरलिस्टिक बहुविपक्षीय सोसाइटी का जो अपने आप को एक मुखिया बना के बैठे हैं कि सारी दुनिया में कोई अच्छा काम होगा तो वेस्ट ही करता है, वेस्ट सबसे महान देश है, तो कहीं ना कहीं उस पर हम ऊपर उठते हैं कि जब इस समय कोविड नाइन्टीन महामारी के समय जब मदद करने की बात आई तो वो सारे देश ने एक सेल्फ सेंटर्ड अप्रोच बनाया, यानी कि बहुत ही निजी स्वार्थी अप्रोच बनाकर वैक्सीन की टेक्नोलॉजी हो या वैक्सीन हो, अलग अलग देशों में इसको ना कभी शेयर किया, ना इसे टेक्नोलॉजी शेयर की, ना इससे कभी वैक्सीन का आदान प्रदान किया और अपने देशों के लोगों के लिए इवन ये ना करके बाद भी उसकी जमाखोरी की। पहले ही एडवांस बुकिंग करवा करवा के जो कंपनियां बना रही हैं उनके साथ एडवांस बिलियन, चार बिलियन, पाँच बिलियन डोजेस एडवांस बुकिंग करवा कर अपने पास रख ले ताकि किसी और देश को मिलने इससे पहले हमें मिल जाए। तो इस तरह का जो स्वार्थी अप्रोच आप कहते हैं जो विश्व के बड़े बड़े देश जो पूरी दुनिया भर में मानवता का, मानवता के संरक्षण का, लोकतंत्र के संरक्षण का, बहुपक्षीय व्यवस्था का, बहुप्रति सोसाइटी का जो अपने आप को मुखिया मानते हैं, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर पीछे हटते दिखते हैं और भारत जो है वो कहीं ना कहीं इसमें एक अग्रणी भूमिका निभाता है तब तक कि जब तक कि भारत में दूसरी लहर अगर नहीं हिट करती और फिर हमें भी वैक्सीन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है अत्यंत। उसके बाद हम अठारह प्लस की वैक्सीनेशन का प्रोग्राम शुरू करते हैं और इक्कीस जनवरी से इक्कीस जून से vaccination programme, mass vaccination programme की शुरुआत होती है, जहां पर हम लोग लगभग जो रिकॉर्ड किया कि एक दिन में अस्सी लाख के आसपास का जो डेटा रखते हैं, एक दिन में अस्सी लाख तक हमको वैक्सीनेशन करना है और वो डेटा अचीव भी होता है, वो रिकॉर्ड अचीव भी करते हैं। और इस तरह से जो भारत का लक्ष्य है कि बहुत जल्दी भारत, पूरे भारतवासियों को वैक्सीनेट कराया जाए और उसके बाद जो विश्व के अन्य देश हैं उसमें भी सहायता कर कर एक गुडविल डिप्लोमेसी और एक मानवतावादी देश की एक छवि बनाई जा सके। तो इस तरह से हमारे फार्मा मैन्युफैक्चरिंग को भी बढ़ावा मिलता है कि जिस तरह से जो विदेशी वैक्सीन हैं वो फाइज़र, मॉडर्ना, कोविशील्ड, इस तरह की वैक्सीन तो विदेशी मार्केट है, लेकिन जो हमारी अपनी वैक्सीन है कोविशील्ड, अगर इसके डेटा, इसके रिजल्ट, इसके रिसर्च को हम और प्रमाणिक बनाना चाहते हैं तो इसके लिए क्या होगा कि अलग अलग देशों में इसकी टेस्टिंग करना ज़रूरी है। तो जैसे जैसे अगर हम वैक्सीन अनुदान के रूप में और देशों को देंगे तो इस पर ये टेस्ट होगा और इससे जो हमारी वैक्सीन की विश्वसनीयता है, क्रेडिबिलिटी है, वो और ज़्यादा बढ़ेगी और विश्व भर के मार्केट में इसकी डिमांड बढ़ेगी, क्योंकि वैक्सीन जो इंडियन वैक्सीन है वो बाकी विदेशी वैक्सीन के मामले में काफ़ी ज़्यादा सस्ती है और इसीलिए हमारा डिमांड भी बढ़ेगा और इसलिए हमारा जो मैन्युफैक्चरिंग सेट है, फार्मा सेट्स को फ़ायदा भी होगा, खास करके जो कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से जो अर्थव्यवस्था में गिरावट आई थी जो हमारे बैलेंस ऑफ पेमेंट और trade deficit, current account deficit में जो हमारा नुकसान हो रहा था, तो कहीं ना कहीं हम इससे इसकी आपूर्ति कर पाएंगे। ये इसके कुछ फ़ायदे हैं। अब वैक्सीन संबंधित शीत युद्ध से बचाव होगा। क्या अब दो बड़े बड़े देश आपस में अपने वैक्सीन को लेकर कि तुम मेरा वैक्सीन खरीदो, तुम मेरा वैक्सीन खरीदो, वैक्सीन मार्केटिंग होता है कि अलग अलग देशों को, अलग अलग गुटों को, अमेरिका के देशों को प्रभावित करेगा, रशिया किसी और देशों को प्रभावित करेगा। इस तरह से एक नए वैक्सीन शीत युद्ध की जो आरंभ होने वाला था, कहीं ना कहीं उससे भारत जो है वो एक अगेन जिस तरह से हमने नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, गुट निरपेक्ष आंदोलन में भूमिका निभाई थी, इसी तरह से हमारी Vaccine diplomacy उन गरीब देशों को मदद करेगी और किसी एक पक्ष में, किसी एक कैंप में जाने से बचाएगी, ताकि वो लोग अपने लोगों के हितों के बारे में विचार कर सके, ना कि किसी कैंप में या किसी शीत युद्ध का मोहरा बनने के बजाय। नैतिक अधिकार का उपार्जन होगा और वैक्सीन राष्ट्रवाद को जो है खास करके उससे जो है चुनौती मिलेगी, क्योंकि जो हुआ ये रहा है कि वैक्सीन जो है लोग उस पर अपने अपनी देशों के लिए बचा कर रखना चाहते हैं, अपनी जनता को पहले दो। इस तरह से जो वैक्सीन राष्ट्रवाद का, जो वैक्सीन नेशनलिज्म का जो उदय हुआ था, तो भारत कहीं ना कहीं इसका एक विकल्प बन के उभरा है बाकी देशों के लिए कि न केवल हम अपने लोगों की मदद कर रहे हैं बल्कि अपने पड़ोसियों की, उन गरीब देशों की, खास करके दक्षिण दक्षिण सहयोग के तहत, साउथ साउथ कोऑपरेशन के तहत दक्षिण के देशों, जो गरीब देश हैं, जो दक्षिण गोलार्ध में देश हैं, साउथ पोल में देश हैं, उनकी भी मदद कर रहे हैं ताकि भारत की एक गुडविल भी बने रहे और मानवता कहीं ना कहीं बची हुई रहे। अब इससे कुछ चुनौतियां हैं। चुनौतियां क्या हैं? तो चुनौतियां ये हैं कि सबसे पहले जो अनुबंध है अग्रिम क्रम, यानी उन्नत देशों द्वारा कोविड वैक्सीन को जो पहले ही रूप से एडवांस बुकिंग करा ली गई है, तो भारत को इसकी अवेलेबिलिटी वैसे भी कम है। दूसरा, जो भारत में दो कंपनियां बना रही हैं तो वो जो है भारत की अपनी आपूर्ति के लिए भी अभी तक उतनी पूर्ण रूप से सक्षम नहीं है जो भारत की अपनी डिमांड है। ठीक है, 130 करोड़ लोगों को अगर कम से कम दो डोजेज भी लगाना है तो कम से कम 260 करोड़ वैक्सीन, और ये सारी दुनिया मिलकर भी बनाएगी तो भी कम से कम इसको 6-8 महीने सारी दुनिया की वैक्सीन अगर ले लेंगे तब जाकर भारत को वैक्सीनेट किया जा सकता है। तो इस तरह की हमारी अपनी खुद की डिमांड भी बहुत ज़्यादा है और उसको कहीं ना कहीं कैटर करने में समस्या आ रही है, तो इसलिए वजह से भारत जो है दूसरे देशों को वैक्सीन अभी देने में उतना सक्षम नहीं। लेकिन एक साथ जो हमारा इंटेंट, जिसे हम कहते हैं कि हमारी इच्छा, इच्छा शक्ति, मंशा क्या है, उसको हमने बड़ी क्लियर से, बहुत ही साफ तरीके से दिखाया हुआ है कि हम वैक्सीन राष्ट्रवाद नहीं मानते, हम मानते हैं कि वसुधैव कुटुंबकम में, ठीक है, वो देश जो भारत को एक हिंदू राष्ट्रवादी देश मानते हैं, हमको तमगा देते फिरते हैं कि यहाँ पर धर्म की संरक्षा नहीं है, यहाँ पर धर्मनिरपेक्षता नहीं हो रही है, यहाँ पर माइनॉरिटी की आवाज़ को दबाया जा रहा है, वो देश जब ज़रूरत पड़ रही है तब खुद के खुद जो है स्वार्थ की नीति से पूर्व, वैक्सीन राष्ट्रवाद से पूर्वाग्रहित होकर अपने लोगों को ध्यान पहले दे रहे हैं। जबकि भारत ऐसा देश जिसमें अन्य भी बहुत समस्याएं, खुद की उसकी अन्य समस्याएं होने के बावजूद भी हम नेपाल, भूटान, श्रीलंका, म्यांमार, मालदीव ऐसे देशों की मदद कर रहे हैं, क्योंकि हम मानते हैं वसुधैव कुटुंबकम में। ठीक है, तो इसमें आसान पहुंच नहीं है क्योंकि जाहिर सी बात है।
कि जो कंपनियां बाहर में वैक्सीन बना रही हैं, विदेशों में कंपनियां बन रही हैं, तो साउथ के देशों में, गरीब देशों में, एलडीसी कंट्री में उनकी पहुंच अच्छी नहीं होती, लेकिन भारत की पहुंच अच्छी है क्योंकि वो नेबरिंग कंट्री है। तो भारत अगर ज़्यादा मात्रा पर वैक्सीन बना सकता है तो यहाँ पर इनको आसानी से वैक्सीन दी जा सकती है। लेकिन उसमें समस्या ये आती है कि एक सुना होगा आपने TRIPS, trade related intellectual property rights, जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, ठीक है, उस तरह के प्रॉपर्टी राइट्स जो कि अलग अलग देश, अलग अलग कंपनियां अपने आविष्कारों को, अपने इन्वेंशंस को बचाने के लिए कोई कॉपी न कर ले, उस पर रॉयल्टी अलग से विशेष चार्ज लगाने के लिए यूज़ करती हैं, वही चार्ज वैक्सीन पे यूज़ किया जा रहा है। तो भारत और दक्षिण अफ्रीका ने इस पर आपत्ति जताई है। इसको डब्ल्यू विश्व ट्रेड, डब्ल्यू ट्रेड ऑफिस, ठीक है, डब्ल्यू टी ओ में हमने इसको उठाया भी है विश्व व्यापार संगठन में, और कहीं ना कहीं इस पर ये सहमति बनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि इस वैक्सीन को ट्रिप्स से बाहर रखा जा सके, ताकि इसका प्रोडक्शन भारत में बड़े पैमाने पर हो सके। लेकिन जी सेवन हो, जी ट्वेंटी हो, यूरोपियन यूनियन हो, किसी ने भी इस पर मुहर नहीं लगाई है, इसको खारिज कर दिया है। यानी उन्होंने अपने व्यापारिक हितों को वैश्विक, सामाजिक और मानव हितों से परे रखकर, आगे रखकर कहीं ना कहीं अपना डिसीजन लिया है, जो कि उनकी दोहरी चाल चरित्र को हम बताते हैं। और इसीलिए उसमें चुनौतियां हैं कि आसान पहुंच में उसकी चुनौतियां हैं। आर्थिक सुधार की गति जो भारत में भी कम है, तो भारत को भी ज़्यादा वैक्सीन बनाने के लिए इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता है, निवेश की आवश्यकता है, जो कि अलग-अलग विदेशी देश कर सकते हैं। तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट, जो विदेशी इन्वेस्टमेंट है वो इस सेक्टर में आ नहीं रहे हैं अभी। तो भारत की खुद की प्रोडक्शन करने की क्षमता अभी उतनी नहीं है, ठीक है, बल्कि हमारी कैपेसिटी तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन निवेश कम होने के कारण, उसके अलावा जो कच्चे माल की आपूर्ति है उस पर भी कहीं ना कहीं रोक लगाई जा रही है, उसको भी सीमित किया रखा जा रहा है। तो इन सारे चीज़ों में कमी होने के कारण भारत में भी जो है वो उत्पादन दर अभी कम है, और इसी वजह से Vaccine diplomacy में हम आगे उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ पा रहे हैं जितनी तेज़ी से हमें बढ़ना चाहिए। उसी वजह से हो रहा है कि इसकी तरफ से असमानता, इनइक्वालिटी जो है वो कहीं ना कहीं बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, जो कि आने वाले भविष्य में एक चिंता का विषय है। तो इस पर हमें आगे काम करने की क्या आवश्यकता है, तो कुछ कदम हमें उठाने की ज़रूरत है, जैसे कि चरणबद्ध आपूर्ति। जिस तरह से भारत में वैक्सीन का जो डिमांड अत्यधिक रूप से बढ़ गया था, तो उस पहली वेव के बाद जब दूसरी वेव में अत्यधिक रूप से जब कोविड नाइन्टीन केसेस बढ़ने लगे तो वैक्सीनेशन की डिमांड इस तरह से बढ़ गई। तो पहले भारत ने ये कहा कि हम अपने अंदर चरणबद्ध रूप से पहले वैक्सीन को आपूर्ति करवाएंगे, उसके बाद आगे चलकर अलग-अलग देशों में इसका साझा करेंगे, इसके साथ टेक्नोलॉजी को बांटेंगे, तब कहीं जाकर इस तरह से जो Vaccine diplomacy है वो आगे चल के सक्सेसफुल हो सकती है। लेकिन उससे पूर्व पहले अपने लोगों के लिए आप उसको सिक्योर कर लें और अपने देश के लोगों की जान को खतरे में ना डाले बिना किस तरह से दूसरे देशों की मदद भी कर सकती हैं, उसमें भी हम धीरे धीरे आगे काम कर रहे हैं। बहुत से कंपनियों द्वारा, बहुत से देशों द्वारा इन्वेस्टमेंट लाकर उनके साथ टेक्नोलॉजी शेयर करके भी इसका बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन किया जा सकता है ताकि अन्य देशों को इसका लाभ मिले। घरेलू आपूर्ति को बढ़ाया जा सकता है और गावी जैसे global alliance for vaccination and immunisation इस तरह के प्रोग्राम को लाया जा सकता है ताकि जिससे हम वैश्विक स्तर पर वैक्सीनेशन को आगे बढ़ा सकें और 2022 तक जो डब्ल्यू एच ओ का लक्ष्य है कि सारे विश्व को वैक्सीनेट करना है, और अगर सारे विश्व को वैक्सीनेट करना है तो मैन्युफैक्चरिंग में भारत को लीड रोल लेना होगा और भारत को लीड रोल देने के लिए जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है उसको कहीं ना कहीं हटाना पड़ेगा और वैश्विक निवेश की आवश्यकता होगी। अगर भारत जब तक प्रोडक्शन नहीं करेगा, भारत जब तक प्रोडक्शन में अगर कम भूमिका नहीं निभाएगा, तब तक वैश्विक रूप से पूरे विश्व को वैक्सीनेट करने की जो लक्ष्य है वो पूरा नहीं हो पाएगा। तो ये सारे जो है इसके उठाए गए कदम है और इस पर और सारे कदम उसमें उठाने की आवश्यकता है। पहले भारत में चरणबद्ध तरीके से वैक्सीनेशन हो, उसके बाद धीरे धीरे आगे के देशों में, अन्य देशों में, अपने पड़ोसी देशों में, गरीब देशों में हम धीरे धीरे इसकी सहायता को आगे करें, बढ़ाएं, टेक्नोलॉजी को शेयर करें, डेटा को शेयर करें। उसके अलावा अन्य चीज़ें जैसे कि वेंटिलेटर्स हो गया, ऑक्सीजन सिलेंडर्स हो गया, बेड्स हो गए, आईसीयू बेड्स हो गए और भी मेडिकल डिवाइसेस हो गए, उसका शेयरिंग भी भारत जो है धीरे धीरे अन्य देशों के साथ, खास करके नेपाल, म्यांमार, भूटान, इनके साथ हम अभी भी निजी रूप से और निरंतर करते जा रहे हैं। तो भारत ने जो है अपनी सॉफ्ट पावर और गुडविल जेस्चर को बनाए रखा है और इसीलिए Vaccine diplomacy जो है वो भारत में वैक्सीन राष्ट्रवाद का एक उत्तर दिया है Vaccine diplomacy से।